हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का इंद्राज क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे रेशनल नंबर्स के बारे में। अगर हमारे पास कोई एग्जाम्पल दिया है और कहा गया है कि find four rational numbers equivalent to each of these numbers. Example, पहला एग्जाम्पल है हमारे पास फाइव अपॉन एट। इसके चार EQUIVALENT FRACTIONS हमें फाइंड आउट करने हैं। तो हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर इन दोनों में हम सेम नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी। इसी तरह पहला नंबर फाइंड आउट करने के लिए हमने फाइव में टू से मल्टीप्लाई किया और डिनोमिनेटर एट में भी टू से। फाइव टू ज़ा टेन, एट टू ज़ा सिक्सटीन। दूसरा EQUIVALENT फ्रैक्शन फाइंड आउट करने के लिए न्यूमरेटर फाइव में हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया, डिनोमिनेटर एट में भी हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, एट थ्री ज़ा twenty four. Next number find out करने के लिए five multiply four, eight multiply four. Five four ज़ा ट्वेंटी, एट फोर ज़ा thirty two. Next number find out करने के लिए फाइव में भी फाइव से, एट में फाइव से, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, एट फाइव ज़ा फोर्टी। तो हमारे पास फाइव अपॉन एट के फोर EQUIVALENT FRACTIONS क्या फाइंड आउट हुए, ten upon sixteen, fifteen upon twenty four, twenty upon thirty two, twenty five upon forty. इसी तरह से नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है सेवन अपॉन माइनस नाइन। इसके भी हमें फोर रेशनल नंबर्स इसके इक्विवेलेंट फाइंड आउट करने हैं। पहले की तरह हम यहाँ पर भी यही करेंगे, सेवन का टू से मल्टीप्लाई, माइनस नाइन का टू से मल्टीप्लाई, सेवन का टू से मल्टीप्लाई करने पर फोर्टीन और माइनस नाइन का टू से मल्टीप्लाई करने पर एटीन। नेक्स्ट सेवन में थ्री से, माइनस नाइन में थ्री से, तो हमारे पास क्या आंसर आएगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन।
सेवन का फोर से multiply next number find out करने के लिए माइनस नाइन का फोर से। सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, नाइन फोर ज़ा thirty six. Next number find out करने के लिए सेवन का फाइव से माइनस नाइन का फाइव से, सेवन फाइव ज़ा thirty five, nine minus nine का फाइव से माइनस फोर्टी फाइव। तो हमें क्या EQUIVALENT FRACTIONS मिले? सेवन अपॉन माइनस नाइन के फोर EQUIVALENT FRACTIONS क्या मिले? Fourteen upon minus eighteen, twenty one upon minus twenty seven, twenty eight upon minus thirty six और thirty five upon minus forty five. इस तरह से हम रेशनल नंबर्स फाइंड आउट करते हैं। मुझे पूरी उम्मीद है आप सबको ये ज़रूर पसंद आएगा, इसलिए आप सब मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह पढ़ते रहने के लिए। Thank you, bye bye.